हलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टो वर चानल डेली हिल टिप्स दोस्तों अब हमरे चानल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकान को क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए खुबसूरती को चाचान लगाने के लिए ग्रीन टी का ऐसे इस्तेमाल करिए दरासल ग्रीन टी में बहुत से अंटी ऑक्सिदेंट्स पाए जाते हैं जो कि शरीर को फ्री राइडिकल से बचाने में मदद करते हैं इसके साथ ही जुरियां, फाइन लाइन्स, उन पर भी तवचा संबंदी अन्य समस्याओं को भी ठीक करने में मदद करता है दोस्तों कहते हैं कि ग्रीन टी के नियमें सेवन से मुटापा भी घटाया जा सकता है और परफेक्ट शेप बॉड़ी भी पाई जा सकती हैं चलिए जानते हैं इसके फायदे पहला है मुहा से दूर भगाता है ग्रीन टी गर्मियों में पसीने के कारण चहरे पर मुहासे की समस्या हो जाती हैं ऐसे में ग्रीन टी को पानी में उबालिये और थंडा होने पर उसमें दो चमच दही मिनाटर अच्छे से पेस्ट की तरहा बना ली अब इस मिक्षन को तवचा पर 20 मिनिट के लिए लगाने से फायदा होता है इस पैक में मौजूद लैक्टिक आसेट चहरे के मुहासे और दाग धबों को दूर करता है जिसमें आपकी स्किन चमकने लगती है दोस्तों स्किन प्रोटेक्टर है ग्रीन टी ग्रीन टी स्किन के लिए बहदी फादिमन होती है इससे आपकी स्किन टाइट वहती है इसमें एंटी एजिंग एलेमेंट्स होने के साथ ही ग्रीन टी में एंटी ओक्सिदेंस और एंटी इंफ्लमेटरी एलेमेंट्स भी होते हैं जिसकी वज़ा से यह हमारे स्किन को प्रिटेक्ट करती है। ग्रीन टी से स्क्रब बनाने के लिए वाइट शुगर, थोड़े पानी और ग्रीन टी को अच्छे से मिलाएं। यह मिक्षन आपकी स्किन को नरिश करने के साथ साथ सौफ बनाएगी और स्किन के हाइडरेशन नवेल को भी बनाए रखेगी। आंखों की सूजन को कम करता है। ग्रीन टी आंखों की सूजन और थकान उताने के लिए परफेक्ट उपाय है। इसके लिए आपको बस ये करना है कि दो टी बैग्स लीजिए और हलके गर्म पानी में गीला करके 15 मिनिट के लिए आंखों पर रखिए इस से आपके आंखों में होने वाली जलन और सूजन कम होती है चाय में प्राकुरूतिक एस्ट्रिजिन्ट होते हैं जो कि आपकी आंखों की सूजन को कम करते हैं टी बैग लगाने से दार सरकल भी खत्म हो जाते हैं एजिंग की समस्या में फाइदेमन है ग्रीम टी कुछ महिलाओं को समय से पहले ही एजिंग की समस्या हो जाती है और चहरे पर जुरियों के निशान पढ़ने लगते हैं ऐसे में थंडी ग्रीम्ती में कुछ बुन्दे नीमू के रस्की मिलाएं और रात को सोने से पहले इस मिक्षन को चहरे पर लगा लें सुबह थंडे पानी से चहरा धोएं इसके लगातार उप्योग से कुछ दिनों में आपकी जुरियां कम होने लगती है गोरी रंगत पानी के लिए क्रीम्टी क्रीम्टी के उपायों से त्वचा के अच्छी तरहां सफाई कर सकते हैं इसके लिए ग्रीम्टी में थोड़ा सा घुलाब जल मिला कर अच्छे से मिला लें ताकि ठी अपना रंग छुना शुरू कर दें आप कॉटन की सहायता से इससे पूरे चहरे की सफाई करिए यह मित रूप से इस कापियों करने से हमारे चहरे की रंगत में बदलाव दिखाई देगा दोस्तों ऐसे आप ग्रीन टी कापियों करके अपने चहरे के स्किन को चमका सकती है सनबर्न से सुरक्षा चहरे पर संस्क्रीन लगाने पर भी सनबर्न की दीकत अगर खत्म नहीं होती है तो आप नहाने के पानी में चाई की पती डाल लीजिए और इसे नहाने से आपकी सनबर्न से होने वाली जलन, खुजली, आदी से रहात मिलेगी फ्रेंड्स अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीचे और साथ इस वीडियो को अपने फैंली और फ्रेंड्स में शेर भी कीचे पैरों की बद्बू का इलाज ग्रीन टी की महक स्ट्रॉंग और पावरफुल होती है इसकी महक को आप पैरों की दुर्गन दूर करने के लिए यूस कर सकते हैं यूस की हुई चाय पत्ती को पानी में डाल दें और उसमें पैरों को 20 मिनिट के लिए डाल कर रखें इससे चाय आपके पैरों के पसीनी को सोक लेती हैं और स्मेल को खत्म करती हैं दोस्तों हम आपको बताऊंगी Green Tea के Face Mask A1 Packs सबसे पहरे हम बनाएंगे Green Tea Cleaner दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए आधा कप उबला पानी और चाय की दोनों पत्कियों को उसमें डाल दी इसे 45 मिनित तक ऐसे ही रखें क्योंकि दोस्तों इस समय के बाद पानी का रंग बदलना शुरू हो जाता है अब इसे थंडा होने के लिए रखें कुछ मिनिटों के बाद जब ये थंडा हो जाए तो इससे मूद धोली आप गर्म चाय के पानी दौरा भाप लेकर भी थवचा की सफाई कर सकते हैं भाप लेने से तवचा के रोण छीत्र साफ होते हैं ये उपाय को अपनाने के बाद आपकी तवचा स्वस्त बनेगी दोस्तों गरीन की टोनर एक बार जब आपने Green Tea Cleaner की वीधी का प्रयोग करके चाय के पैकेट्स को छोड़ दिया तो इन्हीं चाय के पैकेट्स का त्वचा को टोन करने के उप्योग करिए नहाने जाने से पहले चाय के इस बैक को चेहरे पर रगड़ें इसे दस मिने तक छोड़ दें और फिर स्क्रब कर लें Green Tea का ये उप्चार तवचा के लिए बहतरिंग टोनर का काम करता है Green Tea Exfoliate दोस्तों फेस पैक बनाने के लिए दो चमच थंडी टी लीफ क्लीनर लें और इसे थंडा करने के बाद इसमें दो चमच चीनी डालें इसे अच्छे से मिला कर इसका एक मिक्षन बनाईए और इसे उंगलियों की सहायता से अपने चेहरे पर लगाएं अब त्वचा को सुखने दें और 40-45 मिनिट प्रतिक्षा करें सुख जाने के बाद आप गुनगुने पानी से चेहरे को धोलें यह चेहरे से मुर्ट कोशिकाओं को निकालता है और बन रोमचीदरों को खोलता है निक्टार टी लीफ मास्क दोस्तों फेस पैक बनाने के लिए निक्टार टी को टी लीफ क्लीनर के साथ मिलाएं और इस मिक्षन को अपने चेहरे पर लगाएं दोस्तों यह मास्क आपके चेहरे को चमकदार बनाता है एक बार सुख जाने के बार चहरे को अच्छे से दोलें तो दोस्तों आपने जान लिए है खुबसुरती को चाचान लगाने के लिए क्रिंटी का कैसे करें इस्तेमार थैंक फॉर वाचिन दिस वीडियो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब अब चानल थैंक यू बाइ